नमस्कार, आपका स्वागत है। दशे पर ये उपाय बदल कर रख देंगे आपका भाग्य। बुराई पर अच्छाई की जीत का त्योहार को पूरे देश में हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। अधर्म पर धर्म की जीत का ये पर्व, जिसे विजयादशमी यानी दशहरा कहा जाता है, इसे भारतीय संस्कृति और ज्योतिष में एक महत्वपूर्ण दिन माना गया है। क्या आप जानते हैं, इस दिन कुछ खास प्रकार के उपाय या यूँ कहे तो टोटके भी अपनाए जाते हैं, जिनके बारे में कहा जाता है कि इन्हें अपनाने से ये आपका भाग्य तक कुछ ही पलों में बदल कर रख देंगे। रातों रात आपको रोडपति से करोड़पति बना सकते हैं। इस दिन जहाँ भगवान श्री राम ने रावण का वध किया था, वही इसी दिन माता दुर्गा ने भी महिषासुर राक्षस का वध किया था। ऐसा माना जाता है कि यह दिन शत्रु पर विजय के लिए सबसे उत्तम दिन है। भारत में सदियों पुरानी कुछ परंपराओं या किसी समस्या से निवारण के उपायों को टोटका कहा जाता है। मान्यता है कि दशहरे के ये टोटके साल भर काम करते हैं, यहाँ तक कि आपके कार्यों में आ रही रुकावटों को हटाते हुए आपके भाग्यों को बदल कर रख देंगे। तो चलिए जान लेते हैं दशहरे के दिन हमें कौन से उपाय करने चाहिए। पहला उपाय, धन की कमी को दूर करने के लिए दशहरे के दिन से शुरू करके अगले इक्यावन दिनों तक रोजाना कुत्ते और गाय को मीठी रोटी, मीठा लड्डू, बेसन की मिठाई, इनमें से कोई भी एक चीज खिलाने से जीवन में चल रही धन संबंधी समस्याएँ समाप्त हो जाएँगी। इसके अलावा दशहरे के दिन पर नीलकंठ पक्षी के दर्शन होना बहुत ही शुभ माना गया है। कहा जाता है कि विजयादशमी के दिन अगर इस पक्षी के दर्शन होते हैं तो उस व्यक्ति का जीवन धन धान्य से भर जाता है। इसे शुभ मानने का कारण यह है कि भगवान राम ने नीलकंठ के दर्शन के बाद ही रावण पर विजय प्राप्त की थी। दूसरी बात, मनोकामना पूर्ति के लिए दशहरे के दिन एक मुट्ठी साबुत उड़द हनुमान जी की प्रतिमा के चरणों में रखकर ग्यारह बार परिक्रमा करे। इस परिक्रमा के समय अपनी इच्छा को मन में दोहराए। परिक्रमा पूर्ण होने पर स्वयं हनुमान जी की मूर्ति के सामने अपनी मनोकामना कहे, फिर इस उड़द में से एक दाना लेकर घर लौट जाए और घर के मंदिर में रखे। तीसरा उपाय, बुरी बलाएँ दूर करने के लिए। मान्यता है कि रावण के वध और लंका विजय के प्रमाण स्वरूप भगवान श्री राम की सेना लंका की राख अपने साथ ले आई थी। इसी के चलते रावण के पुतले की अस्थियों को घर ले जाने का चलन शुरू हुआ है। कहा जाता है कि रावण धन की अस्थियाँ घर में रखने से समृद्धि आती है और बुरी बलाएँ दूर होती है। चौथा उपाय, किसी मामले में विजय पाने के लिए दशहरे के दिन शमी के पेड़ के नीचे दीपक जलाने से सभी प्रकार के कोर्ट केस में विजय मिलने की संभावना बढ़ती है। शमी को अग्निदेव का रूप माना गया है, इसलिए हवन में शमी की लकड़ियों का उपयोग किया जाता है। शमी के पेड़ के नीचे दीपक लगाने से सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इसके अलावा पौराणिक मान्यताओं के अनुसार लंका पर विजय पाने के बाद भगवान श्री राम ने शमी के पेड़ की पूजा की थी।
नवरात्रि में भी माँ दुर्गा का पूजन शमी के वृक्ष के पत्तों से करने का विधान है और शनि देव को तो शमी का पेड़ अत्यंत प्रिय है। पान के पत्ते का प्रयोग। पान को जीत का प्रतीक माना गया है। पान का बीड़ा, इस शब्द का एक महत्व ये भी है कि इस दिन हम सही रास्ते पर चलने का बीड़ा उठाते हैं। पान प्रेम का पर्याय है। दशहरे में रावण दहन के बाद पान का बीड़ा खाने की परंपरा है, ऐसा माना जाता है। दशहरे के दिन पान खाकर लोग असत्य पर हुई सत्य की जीत मनाते हैं। दशहरे के दिन पान का बीड़ा खाने से व्यक्ति के रुके हुए काम बनने लगते हैं। पांचवा उपाय, देवी पूजन कर उन पर दस फल चढ़ाकर गरीबों में बांटने चाहिए। सामग्री चढ़ाते समय ओम विजयाय नमः इस मंत्र का जाप करें। ये उपाय दोपहर को शुभ मुहूर्त में करें। निश्चित ही हर क्षेत्र में आपको विजय मिलेगी। ऐसा माना जाता है कि श्री राम ने रावण को परास्त करने के बाद मध्यकाल में पूजन किया था। छठी बात, आरोग्य व धन लाभ के लिए दशहरे के दिन लाल रंग के नए कपड़े या रुमाल से माँ दुर्गा के चरणों को पोंछकर इसे तिजोरी या अलमारी में रख दे। इससे घर में बरकत बनी रहती है। वही दशहरे के दिन देवी यात्रा करती है, इसलिए इसलिए इस दिन को यात्रा के लिए शुभ माना गया है। इस दिन संभव हो तो यात्रा अवश्य करे, भले वह छोटी सी ही क्यों न हो। अपने गांव की सीमा तक जाकर वापस अवश्य लौट कर आए। इससे आपका यात्रा योग मजबूत होता है और जीवन में आने वाले सभी संकट आपके गांव की सीमा के बाहर ही रहते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ महत्वपूर्ण उपाय जिन्हें करने से जीवन में सुख समृद्धि आती है। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय मां दुर्गा, जय श्री राम अवश्य लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।